नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से दोस्तों हिंदू धरम में कोई भी कार्य शुरू करने से पहले गनेश भगवान को याद किया जाता है या उनकी पूजा की जाती है और उनकी प्रत्थम में पूजा करने से आपकी सभी मनों कामनाय पूर्ण होती हैं यदि आप किसी भी नए कारियों को करने से पहले गनेश जी की पूजा ये गनेश जी को समरान नहीं करते तो उस काम में आपको हमेशा रुकागते आ सकती हैं दोस्तो वैसे बुद्वार का दिन गनेश जी की पूजा को समरपिट है और हिंदू धरम में गनेश पूजा का विशेश महत्व है कोई भी शुप कार्य की शुरुवात गनेश पूजन से ही होती है कहते हैं कि गणेश जी की पूजा से व्यक्ति का हर बड़ा संकत टल जाता है मुई दोस्तो अगर गणपती रुष्ट हो जाएं तो कई तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है इसलिए गणेश जी की पूजा करते समय इन बातों का हमेशा ध्यान रखना चाहिए दोस्तो भगवान गणेश की पूजा सुबह सनान करने के बाद विदी विदान से पूजा अरजना करके करें पूजा में भगवान गनेश को उनके मन पसंद फूल और दुर्वा अर्पित करें ऐसा करने से आपके सभी कश्ट दूर हो जाएंगे साथी इस बात का भी ध्यान रखें कि किन चीजों को नहीं चड़ाना चाहिए शास्तरों में भी कहा गया है कि भगवान की पूजा करें उनकी प्रिया चीजों को अर्पित करने से ही आपकी सभी मनों कामने पूर्ण होती है तो आईए दोस्तों जानते हैं कि भगवान गनेश को कौन से फूल चड़ाने चाहिए और कौन से नहीं केतकी के फूल दोस्तों केतकी के फूल भगवान गनेश को नहीं चड़ाने चाहिए प्राणिक मानताओं के अनुसार भगवान शिव को केतकी के फूल अप्रिये होते हैं इसलिए गनेश जी को ये कभी अर्पित नहीं करने चाहिए तुलसी दल, दोस्तो, शास्तर और पुरानों में कहा गया है कि ना तुलसी है, गणा दीपामा, इसका अर्थ है कि भगवान गनेश पर तुलसी के दल को अरपित नहीं करना चाइए, एक बार तुलसी जी ने भगवान गनेश को लंबोदर कहकर उनसे विवा करने से इंकार कर दिया था तब गणेश जी ने तुल्शी को श्राब दिया था और इसके बाद सेल तुल्शी को चड़ाना वर्जित माना गया है सुखे बासी फूल दोस्तों गणेश जी को पूजा में सुखे और पासी फूलों को नहीं चड़ाना चाहिए उनकी पूजा में सुखे फूल च को दूर कर देते हैं गेंदे का फूल दोस्तों गनेश जी को मुखे रूप से गेंदे के फूल चड़ाना चाहिए ये फूल गनेश जी को बहुत प्रिय है इन पूजा को फूलों में अर्पित करने से आपकी सभी मनों कामना जल्दी पूरी होंगी तूटे हुए अक्षत ये चावल दोस्तों धार्बी गरंतों के अनुसार चावल को खुशी और समरिद्धी का प्रतीक मना जाता है मानेता है कि गनेश जी को पूजा में उन्हें अक्षत अर्पित किये जाते हैं लेकिन अर्पित करते समय इस बात का हमेशा ध्यान लखें कि ये तूटे हुए ना हो गनपती को अक्षत अर्पित करने से विक्ति की सभी समस्याएं दूर हो जाती हैं और गनेश जी को अक्षत अर्पित करते समय थोड़ा सा घीला कर लें भूल से भी ना करें सफेध रंग का प्रियोग दोस्तो पुराणिक कथा के अनुसार चंदरमा ने गनेश जी का उपहस किया था इसलिए गनेश जी ने चंदरमा को शराब दिया था इसलिए सफेद फूल का संबन चंदरमा से होनी के कारण गनेश जी को अरपित नहीं किया जाते साथ ही उन्हें विंद्य हर्ता को पूजा में सफेद वस्तर, सफेद जनेव और सफेद चंदन का इस्तमाल नहीं किया जाता है तो दोस्तो अब आप चानी गए होंगे कनेश भागवान को क्या अर्पित करना चाहिए और क्या नहीं आशा करते हैं दोस्तो आपको हमारी दी हुई जानकरी पसंद आई होगी दोस्तो अगर हमारे से कोई तुरूटी हो गई हो तो हमें कमेंट में जरूर बताएं साथ ही अगर आप भी धर्म से जुड़ी ऐसी ही वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें धन्यवाद